राधे राधे एवरीवन, जय माता दी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको गुप्त नवरात्र की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाली हूँ, जो सामान्य गृहस्थीजन बहुत ही आसानी से सरल विधि से घर पे कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे सभी को पता है कि दो गुप्त नवरात्रे आते हैं और दो सामान्य नवरात्रे आते हैं पूरे वर्ष में। गुप्त नवरात्रे जो होते हैं वो तंत्र, मंत्र, यंत्र आदि साधनाओं के लिए होते हैं और लेकिन सामान्य गृहस्थी जन भी किसी विशेष कामना पूर्ति के लिए इस व्रत पूजन को कर सकते हैं। ये माघ के महीने में और आषाढ़ के महीने में आते हैं। जैसे कि सामान्य नवरात्रे चैत्र और अश्विन माह में आते हैं, वैसे ही ये भी आते हैं। तो इसमें माघ के महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से लेकर के दसवीं तक पूरी दस महाविद्याओं की उपासना की जाती है। तो ये जितने भी तांत्रिक आदि होते हैं वो सभी दस महाविद्याओं की उपासना करते हैं। लेकिन जो सामान्य गृहस्थी जन है वो इन नौ दस दिनों में माँ भगवती के स्वरूप का भी पूजन कर सकते हैं। इसमें हमें विशेष बात ये ध्यान में रखनी होती है कि ये जो पूजा होती है वो गुप्त होती है, किसी को बता कर के ये नवरात्रि नहीं किए जाते। जैसे कि हम चैत्र नवरात्र में और अश्विन नवरात्रों में कीर्तन आदि करते हैं और बहुत ही अच्छे प्रकार से धूमधाम से मनाते हैं। बस इन नवरात्र की जो हमारी साधना होती है, पूजा होती है, उसे गुप्त रखा जाता है। गुप्त स्थान पे किसी एकांत स्थान पर चौकी लगाई जाती है, वहाँ पर ही पूजा की जाती है। तो आइए पूजा विधि को हम देख लेते हैं। घर के किसी भी ऐसे कोने में जहाँ पर कोई आता जाता ना हो, बाहर का व्यक्ति, वहाँ पर आप एकांतवास में इस चौकी को लगाएं। चौकी के ऊपर आप लाल रंग का वस्त्र बिछाएं, उसके ऊपर जो भी विग्रह, मूर्ति हो या तस्वीर हो, उन्हें आप वैसे विराजमान करें माँ भगवती के, और फूलों के ऊपर या चावल के ऊपर विराजमान कर सकते हैं। फिर हम एक कलश की स्थापना करते हैं। कलश आप तांबे का, पीतल का कोई भी ले सकते हैं। कंठ में मौली बांध लें, रोली से स्वास्तिक बना लें, उसे शुद्ध जल, गंगा जल से आप भर लें। उसके अंदर हम यहाँ पर देखिए सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ, अक्षत और थोड़े से फूल हम यहाँ पर डाल देते हैं। लक्ष्मी प्राप्ति के लिए यदि आप ये पूजन कर रहे हैं तो आप इसमें कमलगट्टा, कौड़ी और गोमती चक्र भी डाल सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर आम के पत्तों को ऐसे अच्छे से टीका करके कलश में लगा देते हैं। कलश के ऊपर हम एक नारियल रखते हैं, जटा वाला पानी वाला हमें नारियल लेना होता है। उसके ऊपर चाहे तो देखिए कलावा लपेट लें, चुनरी लपेट लें, कोई भी लाल वस्त्र लपेट लें इस प्रकार से, और इसे हम कलश के ऊपर रखते हैं। कलश की स्थापना हमें माता के दाहिनी तरफ करनी है। यहाँ पर देखिए हम अक्षत यानी कि चावलों से हम ऐसे अष्टदल कमल बना करके उसके ऊपर कलश की स्थापना करेंगे। अगर आप बहुत ही सिंपल तरीके से पूजन करना चाहते हैं तो कलश स्थापना को आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने कलश स्थापना कर दी है। उसके बाद में एक पूर्ण पात्र रखते हैं। किसी भी कटोरी प्लेट में आप ऐसे चावल भर के कलश के ऊपर रखें और उसके ऊपर हम ऐसे नारियल को विराजमान कर देते हैं। उसके बाद में फूलों का आसन दे करके या कोई छोटी सी चौकी हो या फिर आपके पास चावल हो, उनके ऊपर आप ऐसे गणेश जी की स्थापना अवश्य रूप से कर लें। आप गौरी मैया की भी स्थापना कर सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर एक दीपक की स्थापना करते हैं। अगर आप थोड़ा विस्तृत रूप में पूजन करना चाहते हैं तो आप अखंड ज्योत भी यहाँ पे प्रज्वलित कर सकते हैं। उसके बाद में हाथ में अक्षत पुष्प लेकर के हम सभी देवी देवताओं का आवाहन करते हैं और जिस भी मनोकामना पूर्ति के लिए आप इस व्रत पूजन को कर रहे हैं उसका आप इस प्रकार से माता रानी से प्रार्थना करें और अपने व्रत का संकल्प लें। और इसके बाद में सभी अक्षत पुष्प को हम छोड़ देते हैं। जल का छींटा दे करके हम स्नान का भाव करा देते हैं। अगर आपकी देखिए मूर्ति है तो आप पूरे विधि विधान से पंचामृत से आप स्नान कराएं। उसके बाद में गणेश भगवान को हम वस्त्र रूपी कलावा मौली अर्पित कर देंगे और यहाँ पर माँ भगवती को भी हम वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। कलश को हमने पहले से ही वस्त्र पहनाए हुए हैं। उसके बाद में अगर आपके पास माला है तो आप माला भी अर्पित कर दें। इसके बाद में हम अक्षत रोली चंदन से सभी को टीका करेंगे। आप चाहें तो गणेश भगवान को यहाँ पर जनेऊ भी अर्पित कर सकते हैं। देखिए अगर आपकी प्रतिमा है तो आप पहले दिन ही पंचामृत से स्नान करा के उन्हें विराजमान कर दें। डेली जल का छींटा दे दें। डेली पंचामृत से स्नान नहीं कराना होता है। माता की स्थापना एक बार जब हम पहले दिन करते हैं तभी स्नान करा के उनको स्थापित कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए सुबह सुबह हमें ये पूजन करनी है। पहले दिन तो इस प्रकार से स्थापना करते हैं और सुबह डेली इसी विधि से हम पूजा करते हैं। शाम को भी हमें यहाँ पर धूप दीप अवश्य करना चाहिए, भोग नैवेद्य माँ को अर्पित करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी को टीका कर दिया है और अक्षत भी अर्पित कर दिए हैं। फूल जो भी आपको मिल जाते हैं वो फूल यहाँ पर आप अर्पित करें। उसके बाद में आप माँ को श्रृंगार की सामग्री ज़रूर भेंट करें। पहले दिन भेंट कर सकते हैं या फिर पूरे नौ दिन में आप किसी भी दिन इन्हें भेंट कर सकते हैं माँ को। इस प्रकार से देखिए यहाँ पर श्रृंगार की सामग्री, चुनरी माँ को ज़रूर अर्पित कर दें। उसके बाद में सभी को हम ऐसे धूप दीप दिखा देते हैं। तो सामान्य गृहस्थीजन बहुत ही सरल विधि से इस पूजन को कर सकते हैं। सुबह सवेरे स्नान आदि से शुद्ध हो करके आप शुद्ध वस्त्र धारण करें। जो भी माता रानी के प्रिय रंग हैं उन्हें आप पहन करके इस पूजा को करें। तो यहाँ पर देखिए मुख्य भोग जो महाभोग माना जाता है वो लौंग बताशे का माँ का माना जाता है। आप लौंग की माला बना करके भी माँ को अर्पित कर सकते हैं। लौंग बताशे का भोग आप अवश्य रूप से लगाएं। उसके अलावा ऋतु फल, कोई भी फलाहारी भोग आप यहाँ पे माँ को अर्पित कर सकते हैं। जो भी फल हो उन्हें आप भोग स्वरूप अर्पित करें। डेली आप नए नए प्रकार के भोग भी यहाँ पर बना करके माँ को अर्पित कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जल का भी भोग लगा देंगे। उसके बाद में एक गाय के गोबर के उपले को हम सुलगा लेते हैं और यहाँ पर कपूर जलाते हैं, थोड़ी सी घी की आहुतियाँ देते हैं। उसके बाद में लौंग बताशे का भोग इसमें ज़रूर अर्पित किया जाता है। अगर आपको पान मिल जाता है तो आप डेली पान भी माँ को ज़रूर अर्पित करें। लौंग बताशे हमने अग्नि में समर्पित कर दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर देखिए कपूर अवश्य रूप से इसमें डालें। उसके बाद में सामग्री जो होती है पूजा की हवन सामग्री, उससे भी आप कुछ आहुतियाँ अवश्य दें। ये सामग्री कैसे बनाई जाती है इसका वीडियो चैनल पे हमारे है, आप उसे देख करके सामग्री बना सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम आरती करेंगे, गणेश भगवान की आरती करें, माँ भगवती की आरती करें।
इस प्रकार से बहुत ही सिंपल तरीके से आप पूजन करें। कुछ ना कुछ यहाँ पर भेंट स्वरूप आप पहले दिन ही दक्षिणा अवश्य रूप से रख दें और इसे ऐसे ही रखे रहने दें। उसके बाद में माँ से अंत में प्रार्थना ज़रूर करें और क्षमा याचना अवश्य रूप से कर लें कि यदि पूजा में किसी भी प्रकार की कोई कमी रह गई है तो माँ हमें क्षमा करें और हमारी जो भी मनोकामना है उसे आप पूर्ण करें। तो ऐसे हमें पहले दिन स्थापना करके सुबह का पूजन करना है। शाम को भी यहाँ पर धूप दीप आरती भोग हमें अवश्य करना है। डेली पूरे नौ दिन तक हमें ये पूजन इसी प्रकार से करना है, सिंपल तरीके से। देखिए, गुप्त नवरात्रि जो होते हैं उसकी जो साधना होती है उसे किसी को बताया नहीं जाता है, गुप्त रूप से ये व्रत पूजन किए जाते हैं। तो देखिए, ऐसे हमें पूजन करना है। उसके बाद में आप देखिए अगले दिन कैसे करेंगे। जो भी सूखे हुए फूल हैं, माला है, उन्हें आप हटा देंगे, नए ताज़ा फूल अर्पित करेंगे और सेम इसी प्रकार से धूप दीप और अग्यारी छोटा सा हवन हम करेंगे, भोग नैवेद्य अर्पित करेंगे सुबह के समय, शाम को धूप दीप आरती करेंगे। ऐसे हमें पूरे डेली नौ दस दिन हमें पूजन करनी होती है। और यहाँ पर देखिए, आप जानते हैं कि व्रत कैसे करना होता है। वैसे माँ भगवती के जो व्रत होते हैं वो फलाहारी व्रत होते हैं, तो आप अपने अनुसार, अपनी सेहत के अनुसार इस व्रत को कर सकते हैं। चाहे तो देखिए फलाहारी व्रत रख सकते हैं या फिर एक समय शुद्ध सात्विक आप मीठा भोजन करके भी कर सकते हैं, या फिर नमक वाला, सेंधा नमक वाला भी शुद्ध सात्विक भोजन करते हुए भी, जैसा भी आपका शरीर साथ दे आप वैसे कर सकते हैं। अब किसी कारण से आप व्रत नहीं भी कर पा रहे हैं तो भी आप शुद्ध सात्विक रहते हुए इस पूजन को आप इस प्रकार से कर सकते हैं, ऐसे माँ की स्थापना कर सकते हैं। ये जो नौ दिन होते हैं गुप्त नवरात्रि के, ये विशेष कामना पूर्ति के लिए बहुत ही ज़्यादा विशेष माने जाते हैं साधना के लिए, तो आप इन्हें अवश्य रूप से करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये सरल सी पूजा विधि आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो यदि आपको थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। फ्रेंड्स, मिलती हूँ एक और वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी, जय माँ भगवती।